Hello friends, welcome to my channel easiest cooking style. आज हम बनाने वाले हैं गाँव के चूल्हे में बनने वाले gakkad और pyaz ki chatni, वो भी गैस में एकदम आसान तरीके से। अगर खाने में कुछ समझ ना आए तो बनाएँ पाँच मिनट में ye recipe, एकदम इजी, क्विक एंड हेल्दी। चलिए तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने एक बर्तन में तीन कप गेहूँ का आटा लिया है और इसमें डालेंगे अब हम डेढ़ टीस्पून नमक। और नमक डालने के बाद अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक हम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। ये देखिए डो हमारा रेडी है। अब चलते हैं gakkad के लिए चटनी बनाने की तरफ। इसके लिए सबसे पहले मैंने आधा कप हरा धनिया लिया है, उसके बाद छोटा टुकड़ा अदरक का, चार लहसुन की कलियाँ और इसके बाद ली हैं चार हरी मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। और इसके बाद में मैंने ली है दो प्याज, प्याज जो है स्लाइसेस में कटी हुई। अब हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, नमक और हरा धनिया को हम एक साथ एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इसमें आधा कप यानी एक चौथाई ग्लास जो है पानी डालेंगे और इसका बना लेंगे फ़ाइन पेस्ट। ये देखिए मैंने पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसको एक प्लेट में या आप किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें। और ट्रांसफ़र करने के बाद हमने जो प्याज स्लाइसेस में कट कर कर रखी हुई थी उसको भी अब इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद इसे एक चम्मच की मदद से, आप चाहें तो इसे हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए मेरी जो है gakkad वाली चटनी एकदम रेडी है। अब चलिए gakkad बना लेते हैं। इसके लिए मैंने एक लोई ली है। लोई रोटी की लोई से थोड़ा सा बड़ी होनी चाहिए। ये देखिए इतना। और बस अब इसको बेल लेते हैं। और देखिए मैं जिस तरीके से बेल रही हूँ आप इसे बहुत ध्यान से देखिए। मैं बहुत ज़्यादा पतला नहीं कर रही हूँ रोटी, और मेरी बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं है। ये देखिए आप कुछ देख सकते हैं gakkad हमारा तैयार है। इसकी थिकनेस मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इसकी जो थिकनेस है हमें इतना मोटा रखना है, हमें इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब हम एक तवा लेंगे, तवे को हम बहुत अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद gakkad को इसमें डाल देंगे और बस एक साइड जैसी हमारा gakkad सिक जाएगा उसको फ्लिप कर देंगे और दूसरी साइड चेक करने के बाद gakkad को गैस में रख देंगे। और बस इसको चारों तरफ से आगे पीछे उल्टाते पलटाते हुए इसको अच्छे से सेक लेंगे। और हमें इसे रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा सेकना है, ये आप बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा, हमें इसे रोटी से ज़्यादा सेकना है। कुछ इस तरीके से आप देख रहे हैं। हम्म, और बस अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारा कितने अच्छे से gakkad बनकर तैयार है। चलिए अब दूसरा भी बना लेते हैं, ये भी आप देख लीजिए।
और बस इसको भी हम फिर से वैसे ही सेक लेंगे, तवे में डालेंगे, दूसरी तरफ फ्लिप करेंगे और दूसरी तरफ भी जब सिक जाएगा तो इसको जो है गैस में सेक लेंगे इस तरीके से। बस इसको ये ध्यान दीजिएगा, हमें इसे रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा सेकना है। और बस इसको जो है अल्टाते पलटाते हुए हम पूरी तरीके से सेक लेंगे। बस अब इसको निकाल लेते हैं। अब हम इसको दिखाते हैं क्या करना है। अब इसके बाद हम इसके बीच में अपने फिंगर्स यानी नेल्स की मदद से इसमें छोटे-छोटे छेद कर लेंगे यानी होल कर लेंगे। और आप चाहें तो अगर आपको गर्म लगे तो आप चिमटे की मदद भी ले सकते हैं। अब बस जैसे ही मैंने जो होल किए थे इसमें मैं डालूँगी घी। ये इसका मेन Ingredients है, ये आप देख लीजिए। बस इस तरीके से घी को चारों तरफ लगाते हुए बस इस gakkad को इस तरीके से फोल्ड कर देना है ताकि जो हमने होल किए थे घी उसमें अंदर चला जाए। बस इसको कर लेते हैं, एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं और इसे हम चटनी यानी pyaz ki chatni के साथ निकाल लेते हैं। ये देखिए मज़ेदार recipe. ये अगर आप एक बार बनाएंगे तो आपका बार-बार खाने का मन होगा। बस इसे सर्व कर लीजिए। चटनी, आपके पास अचार, आप अचार लें और बस इसे गर्मा गर्म सर्व करें। बच्चे बूढ़े सब इसे पसंद करेंगे। अगर आपको कोई recipe समझ में ना आए कभी तो झटपट ye recipe बनाकर एक बार ज़रूर try करें। अगर आपको ye recipe अच्छी लगी हो तो मुझे like, share और subscribe करना ना भूलें। और मैंने इसके Ingredients डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई recipe के साथ। जब तक के लिए thank you.